नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे सामान्य ज्ञान के बारे में। तो इसमें हम लोग आपके दो टॉपिक पूरी तरह से ख़त्म कर चुके हैं, एक भारत का इतिहास, दूसरा विश्व का इतिहास। तीसरा टॉपिक हमारा था भारतीय कला एवं संस्कृति के रूप। तो इसमें हम लोग लास्ट लेक्चर में बात किए थे मूर्ति कला के बारे में इसमें, ठीक है। आज बात करेंगे हम लोग भारत में हिंदुओं के प्रमुख त्यौहार देखेंगे। याद रखिए, सामान्य ज्ञान से संबंधित आपके जितने भी लेक्चर होंगे वो सभी सामान्य ज्ञान के नाम से जो आपकी प्ले लिस्ट सूची है उसी में मिलेंगे, ठीक है। भारत में हिंदुओं के प्रमुख त्यौहार बुद्ध पूर्णिमा, दुर्गा पूजा, गणेश उत्सव, गुड़ी पर्व, भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष का चौथा दिन महाराष्ट्र में, बिहू आपका असम में, ओणम आपका केरल में, पोंगल तमिलनाडु में, लोहड़ी आपका पंजाब में, कुंभ मेला नासिक महाराष्ट्र, उज्जैन मध्य प्रदेश में है, प्रयाग इलाहाबाद उत्तर प्रदेश और हरिद्वार उत्तराखंड। याद रखिए कुंभ का मेला आपका चार जगह लगता है, नासिक ये आपका महाराष्ट्र में हो, उज्जैन आपका मध्य प्रदेश में है, प्रयाग इलाहाबाद आपका उत्तर प्रदेश में और हरिद्वार उत्तराखंड में, ठीक है। माघ मेला गबरी राजस्थान, बिठुआ त्यौहार महाराष्ट्र में, पुरी का रथ त्यौहार उड़ीसा में, पुष्कर मेला राजस्थान में, ज्वालामुखी ज्वालामुखी मेला हिमाचल प्रदेश, कंस मेला उत्तर प्रदेश में, पूरम त्यौहार केरल में, कार्तिकेय त्यौहार आंध्र प्रदेश, बसंत पंचमी, शिवरात्रि, दशहरा या फिर विजयदशमी, गणेश चतुर्थी, भाद्रपद महीने की कृष्ण पक्ष का चौथा दिन, दीपावली, कृष्ण जन्माष्टमी, गोवर्धन पूजा, भैया दूज, मकर संक्रांति, होली, रामनवमी, रक्षाबंधन, महावीर जयंती जैन धर्म में, बौद्ध जयंती बौद्ध धर्म, गुरु नानक जयंती सिख धर्म, नाग पंचमी, अक्षय तृतीया, गंगा सागर मेला पश्चिम बंगाल में लगता है, करवा चौथ ये आपका पंजाब तथा उत्तर प्रदेश में, शीतलाष्टमी छठ बिहार में, बैसाखी पंजाब, वाल्मीकि जयंती, रामकृष्ण उत्सव, महालय, श्राद्ध पर्व, ये सभी आपके हिंदुओं के प्रमुख त्यौहार हैं। अब बात करते हैं भारत में मुस्लिम, मुस्लिमों के प्रमुख त्यौहार। ईद, ईदी, ईद उल फित्र, ईद उल जुहा, बकरीद, रमजान, मुहर्रम, शब रात, मिलाद शरीफ, ये आपके हो गए किनके? मुस्लिम। भारत में ईसाइयों के प्रमुख त्योहारों की बात करें तो Christmas, Easter day, Good Friday, ये आपके हो गए ईसाई, ईसाइयों के प्रमुख धर्म। भारत में धर्मनिरपेक्ष दिवस अथवा पर्व। भारत में धर्मनिरपेक्ष दिवसों की बात करें तो नौ दिवस सभी धर्मों में मनाया जाता है। बाल दिवस चौदह नवंबर को, शक संवत, गुड़ी पर्व, विक्रम संवत, कश्मीर सप्त सप्तर्षि वर्ष, कोल्लम संवत, उगाड़ी, युगारम, ये आपका आंध्र प्रदेश में। अब हम लोग बात करें भारत के राष्ट्रीय पर्व की तो ये आपका गणतंत्र दिवस छब्बीस जनवरी को, स्वतंत्रता दिवस आपका पंद्रह अगस्त को और गांधी जयंती दो अक्टूबर को। ठीक है, पूछ लेता है कई बार भारत के राष्ट्रीय पर्व, तो गणतंत्र दिवस कब मनाते हैं? छब्बीस जनवरी को। स्वतंत्रता दिवस पंद्रह अगस्त को और गांधी जयंती दो अक्टूबर को। स्वतंत्रता में कब मिली थी? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। गणतंत्र दिवस मतलब हमारा देश गणतंत्र कब बना? तो यह आपका छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान जब से लागू हुआ तब से। और गणतंत्र दिवस मनाया तो जाता है, माना जाता है कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस से। ठीक है, फिर है आपका कुंभ मेला, देख ही चुके हैं हम पहले, नासिक महाराष्ट्र में, उज्जैन मध्य प्रदेश, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, हरिद्वार उत्तराखंड। यहाँ प्रत्येक बारह वर्ष के बाद महाकुंभ तथा प्रत्येक तीसरे वर्ष अर्धकुंभ का आयोजन किया जाता है। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं यहाँ प्रमुख स्थापत्य कला शैलियों एवं उनके निर्माण काल को एक दृष्टि में देखते हैं। ये आपके स्तंभ हैं, ये शासनकाल। लोरिया नंदगढ़ स्तंभ अशोककालीन है। दिल्ली का टोपरा स्तंभ फिरोज शाह है कोटला, ये भी आपका अशोककालीन है। दिल्ली में मेरठ स्तंभ, ये भी आपका अशोक के समय का है। इलाहाबाद का स्तंभ अशोककालीन। लोरिया अरेराज स्तंभ बिहार के चंपारण जिले में, ये आपका अशोककालीन है। सारनाथ सिंह युक्त शीर्ष, ये भी आपका अशोककालीन है। अब हम लोग बात करते हैं स्तूप के बारे में।
पिपरहवा कपिलवस्तु में है, ये आपका प्राग मौर्य कालीन है। सांची स्तूप ये भोपाल के निकट विदिशा में, ये आपका मौर्य कालीन है। भरहुत स्तूप ये आपका सतना मध्य प्रदेश में है, शुंगकालीन। बोधगया का के स्तूप बिहार में, उत्तर मौर्य कालीन है। अमरावती का स्तूप गुंटूर आंध्र प्रदेश में है, ईस ईसा पूर्व द्वितीय। नागार्जुन कोंडा स्तूप गुंटूर अमरावती से पंचानवे किलोमीटर दूर है। ये आपका इक्ष्वाकु वंशीय इक्ष्वाकु वंशीय शासकों के समय का है। खोस्ता स्तूप जलालाबाद अफगानिस्तान में है। ये आपका ईसा पूर्व पचास कनिष्क कालीन है। मणि कुथाला स्तूप ये आपका कनिष्क कालीन है। भल्लड़ स्तूप तक्षशिला में है, गुप्तकालीन। मीरपुर स्तूप सिंध गुप्तकालीन है। सारनाथ का धमेक स्तूप ये आपका वाराणसी अशोककालीन है। नालंदा स्तूप प्राग गुप्तकालीन है। जग जक्केम पिट्टू स्तूप आंध्र प्रदेश में पल्लेरू नदी तट पर है, इक्ष्वाकु या फिर पल्लव वंश कालीन है। ठीक, गुफाओं की बात करें हम लोग, एक गुफाएं पूछता है। सुदामा गुफा ये प्राचीनतम गुफा है, अशोककालीन। ठीक है, नागार्जुन गुफाएं ये आपकी गया बिहार में है। कहाँ है? गया बिहार में, अशोक दशरथ के समय की। लोमस ऋषि की गुफाएं ये आपकी मौर्यकालीन है। खंडगिरी गुफाएं ये भुवनेश्वर उड़ीसा में है, शुंगकालीन या फिर खारवेल के समय। हाथी गुफा, मंचागिरी गुफा ये आपकी शुंगकालीन या खारवेल के समय की है। खारवेल। भाजा बिहार भोरघाट महाराष्ट्र में है, सातवाहन वंशीय हैं। उदयगिरी ये विदिशा मध्य प्रदेश में है, गुप्तकालीन है। कार्ले भोरघाट महाराष्ट्र में है, सातवाहन वाहन वंशीय हैं के समय की। कनेरी मुंबई ये आपकी सातवाहन वंशीय है। अजंता महाराष्ट्र में ये बुद्धकालीन है। एलोरा एलोरा औरंगाबाद में है, ये आपकी बुद्धकालीन है। एलिफेंटा मुंबई में है, ये बुद्धकालीन है। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग लिपियां देख लेते हैं, प्रमुख लिपियां। लेखन का कले लेखन कला का आविष्कार फीनिशियावासियों ने किया था, फीनिशियावासियों सिया वासियों ने किया था। ग्रंथ लिपि का प्रयोग पल्लव एवं चोल शासकों द्वारा किया जाता था। मोड़ी लिपि का प्रयोग मराठा शासकों द्वारा किया जाता था। शारदा लिपि कश्मीर में प्रयुक्त की जाती थी। शारदा लिपि आपकी कश्मीर में प्रयोग की जाती थी। हिंदी, मराठी और नेपाली को देवनागरी लिपि में लिखा जाता है। कोई पूछे आपसे कि हिंदी किस लिपि में लिखा जाता है तो देवनागरी लिपि। पंजाबी को गुरुमुखी लिपि में लिखा जाता है। ब्राह्मी लिपि को, जो आपकी ब्राह्मी लिपि है ये आपकी बाएं से दाएं, दाहिने ओर लिखी जाती है। और अगर पूछे कोई खरोष्टी लिपि तो ये दाएं से बाईं ओर लिखी जाती है, याद रखना है। ब्राह्मी लिपि के आविष्कारक ब्राह्म्य ऋषि थे। लैटिन लिपि का विकास यूनानी लिपि से हुआ है। मिस्र की लिपि हेरोग्लिफिक लिपि कहलाती है। अशोक के शिलालेख ब्राह्मी, खरोष्टी तथा आरामाइक लिपि में लिखे गए थे। इनके शिलालेखों को सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ सैंतीस में पढ़ा। अगर पूछे कि अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था तो आपको याद रखना है जेम्स प्रिंसेप ने अठारह सौ सैंतीस में। सुमेरिया की लिपि कीलाक्षरी लिपि थी। सिंधु वासियों की लिपि चित्रात्मक थी। कागज का आविष्कार चीन में हुआ था। कागज का आविष्कार कब हुआ था? चीन में। भारत में सर्वप्रथम मुद्रण मशीन गोवा में ईसाई पादरियों द्वारा पंद्रह सौ छप्पन में लाई गई थी। तो ये था आपका भारत में हिंदुओं के प्रमुख त्यौहार, सभी के त्यौहार देख लिए हम लोगों ने, फिर कुछ आपकी स्थापत्य कलाएं देखी, फिर लिपि देखी। अगली क्लास में हम लोग बात करेंगे भारतीय प्रदेश एवं आदिम जातियों के बारे में।